हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे प्रैक्टिकली तरीके से कि जब फुटिंग का काम किया जाता है, फाउंडेशन का काम किया जाता है, तो उसमें क्या मिस्टेक की जाती है। क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको प्रैक्टिकल तरीके से दिखाएंगे कि इस साइट पर क्या मिस्टेक की जा रही है। ये एक रनिंग साइट है और अभी यहाँ पर काम स्टार्ट हुआ है। एक्सकावेशन प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद जो हम अपना बॉटम लेयर बनाते हैं और अपने फुटिंग मेश को कंक्रीटिंग करते हैं, अपने कॉलम को इस्टेब्लिश करते हैं, तो इस प्रोसेस में क्या मिस्टेक इस साइट पर की जा रही है, आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे। दोस्तों, वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप वीडियो को एंड तक देखते हैं तो फाउंडेशन में होने वाली मिस्टेक आप जान अच्छी तरीके से जान जाएंगे, आपको पूरी नॉलेज मिलेगी, ताकि फ्यूचर में जब भी आप कंस्ट्रक्शन करें तो आपसे ये मिस्टेक ना हो। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। अगर चैनल पर नए हैं, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज इन फ्यूचर देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर दीजिए। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं कि यहाँ पर एक्सकावेशन प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद जो हमारा बॉटम लेयर है उसको बनाया जा रहा है। बॉटम लेयर में हम सब, हमको सब, हमको सबसे पहले पीसीसी करना होता है। अब पहले हम ये समझते हैं कि पीसीसी करना क्यों रिक्वायर्ड है। हमारा फाउंडेशन वर्क करने के लिए यानी फुटिंग मेश को जाम करने के लिए दो तीन कंडीशंस हैं। पहली कंडीशन ये कि हमारा जो फाउंडेशन है वो डायरेक्ट मिट्टी के ऊपर ना हो, रेनफोर्समेंट अगर उसके संपर्क में जाता है तो उसमें जंग लग सकता है, इसलिए हमको नीचे एक लेयर बनाना चाहिए। दूसरा वजह ये है फाउंडेशन करने का एक ये तरीका है कि आपका जो बॉटम लेयर है वो प्रॉपर लेवल में हो, ऊपर नीचे ना हो। ऊपर नीचे अगर होगा तो कहीं पर चार इंच छः इंच कंक्रीटिंग होगी, कहीं पर एक फीट होगी, तो हमको उसको पहले एक लेवल में करके सरफेस उसका क्लियर करना होता है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए कि सरफेस को लेवल करने के लिए क्या किया गया है, जो ब्रिक्स हैं, ब्रिक बालास्ट को यूज़ किया गया है। ब्रिक बैलास्ट को आपको यूज़ नहीं करना है। बॉटम लेयर में सबसे बढ़िया है आप एक चार आठ रेशियो का पीसीसी कर दें। आपको ब्रिक बालास्ट नहीं यूज़ करना है जब भी आप फाउंडेशन का काम कर रहे हैं। तो पहले तो आप जैसे ही मिट्टी खुदाई करें, आपका जो भी गड्ढे के साइज है वो हो जाए तो आप उसमें तीन इंच चार इंच जो है बालू डालें, उसके बाद पीसीसी करें। पीसीसी ही करना है आपको, प्लेन सीमेंट concrete ही करना है, आपको ब्रिक नहीं यूज़ करना है। ब्रिक इतना सफिशिएंट नहीं होता है, उसमें पी उसको न यूज़ करें आप, उसकी जगह पे आप पीसीसी यूज़ करें।
दूसरा कवर ब्लॉक, जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं, कवर ब्लॉक आपको लगाना चाहिए, 50 एम एम का फाउंडेशन में लगाना है। उसको इसलिए लगाना है ताकि कंक्रीटिंग के बीच में हमारा रेनफोर्समेंट रहे, प्रॉपर उसको कवर मिले concrete को। यहाँ पर कवर ब्लॉक की जगह वहाँ भी रेड ब्रिक का यूज़ कर लिया गया है, तो आपको ये नहीं करना है, आपको कवर ब्लॉक 50 एम एम का लगाना है। उसके बाद आप देख सकते हैं कंक्रीटिंग भी हो रही हो तो यहाँ पर शटरिंग नहीं किया गया है। प्रॉपर आपको शटरिंग करके चार फीट बाई चार फीट जो भी आपने लेंथ या फिर आपने जो भी विड्थ डिसाइड करी है आपके इंजीनियर ने, उसके हिसाब से शटरिंग करें। कम से कम आठ इंच या एक फीट के अराउंड कंक्रीटिंग करें, जो भी आपके ड्राइंग में मेंशन है। उसके बाद आपका फाउंडेशन वर्क प्रॉपर तरीके से होगा। तो यहाँ पर दो तीन मिस्टेक की गई थी। एक तो बॉटम लेयर जो पीसीसी करना था वहाँ पर इन लोगों ने ब्रिक बिछा दिया, तो ब्रिक नहीं बिछाना है आपको। ब्रिक बिछाने का एक सबसे बड़ा नुकसान ये भी हो जाता है कि जब आप कंक्रीटिंग करेंगे तो आपका ब्रिक सूखा होगा एकदम, तो concrete के पानी को एब्जॉर्ब कर लेगा, आपका concrete कमज़ोर हो जाएगा। तो आपको ब्रिक नहीं लगाना है, आपको पीसीसी करना है एक दिन पहले। कवर ब्लॉक लगा, लगाने के लिए बता दिया गया और शटरिंग करना है आपको। ये दो तीन मिस्टेक यहाँ पर की जा रही है। अगर आप इन सारी मिस्टेक को अपनी साइड पर नहीं करेंगे तो आपका फाउंडेशन वर्क अच्छे से होगा और उसमें प्रॉपर स्ट्रेंथ भी होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। अगर चैनल पर नए हैं, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस इन फ्यूचर देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर दें। Thank you.